इनसी ने बताया है मैं गया भी हूँ इसके गाउं में इनका गाउं है बहुत ज्यादा पैदल रास्ते पे कितने किलोमेटर पैदल चलते थे गाउं जाने के लिए दो किलोमेटर से तो ज्यादा है धोला से मैं जा रखाऊंँ पांच-छे किलोमेटर है तो फिर ऐसे जो है फिफ्ट के लिए फिर यहां आए है और अब बताओ क्या आगे ड्रीम है क्या बनना चाहोगे पुलिस में जाना चाहते हैं क्यों हमारा से सपना पहले से पुलिस में जाने का है हिमानशी का और बहुत अच्छा है तो अभी आपको एक माहोल अलग मिलेगा होस्टल में रहके पढ़ना पड़ेगा तो मैं बताओंगा यह बच्चे तो पहले से ही इंडिपेंडेंट होते ह हैं यह पताया जैसे चार बहने हैं ना तो छोड़ छोड़े बच्चे सेल्फ सफिसेंट हैं यह यहां खुद रहके अपना पढ़ाई करते हैं अपना खाना बिना खुद बनाते हैं तो इनको यह स्वाव लंबन कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है तो यहां हमारे साथ है हिमानशी की बड़ी बहन भी है हां बाया में खुशी हो रही है चोटी बहन चली जाएगी अरे अच्छा तो कैसे कैसे करते थे तुम लोग अपने आप ही रहते हो खाना खुदी बनाते हो है ना और अब यहां कितने लोग रह रहे थे तो फुल मिला के पांच हम तो पांच सर अब यह चल जाएगी तो हम चार रहें चार बचेंगे ठीक है तो तुम भी इसको गाइड करती थी पढ़ाई में या खुद से कर लेती थी तैयारी कभी-कभी बोलते हैं जो नहीं आतल सर तब पूशती थी आच्छा बोलते हैं कि इसको जर्वाद नेटी खुदी करती मतलब जैसे तुमारे मम्मी पापा भी भाई साथ नहीं रहते तो फिर खुद से ही अपनी खुद सारा काम खुद पढ़ाई खुद से करते हो आप लोग है ना पहुत बढ़ीया तो इमान सी आउजरा ढ़ीदी के साथ अपनी तो दीदी से क्या सीखा तुमने बढ़ी तुम हीो सब से इन में तो बढ़ी दीदी से क्या सीखा है यवी बहुत बढ़ीया और देखवाल भी करती है, मम्मी की तरह जो है तुमको रखा है, है ना, भाई, खाना भी बनाती थी है, टाइम पे सब कुछ, चलो बहुत बढ़िया, all the best.